पहली नमबर 1 ऐसे तीन नमबर बताओ जिने आपस में गुणा करें या जोडें उत्तर सेम ही आता है पहली नमबर 1 ऐसे तीन नमबर बताओ जिने आपस में गुणा करें या जोडें उत्तर सेम ही आता है तो लगाईए दिमाग और दीजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है 1,2 और 3 जी हाँ दोस्तों 1,2 और 3 ऐसा नमबर है जिसको आपस में गुणा करें या जोडें उत्तर सेम ही आता है पहली नमबर 2 एक कमरे में 400 आदमी थें उनमें से 200 गएं तो कितने बचें तो सोचिए और दिजिए इसका सही उत्तर आपका टाइम श्टार्ट होता है अब इसका सही उत्तर है 400 ही बचेंगे जी हाँ दोस्तों क्यूंकि दोस्त सो गए हैं लेकिन उसी कमरे में हैं पहली नमबर 3 अगर सरिता अपने स्कूल में 40 सबसे तेज और सबसे धीमी धावक यानि की रनर है तो उसकी केलास में कुल कितने चात्र हैं तो सोचिए और दिजिए इसका सही उत्तर आपका टाइम श्टार्ट होता है अब इसका सही उत्तर है 89 चात्र जी हां दोस्तों 79 स्टुडेंट केलास में बचेंगे पहली नमबर 4 अगर आप एक गेंद को अपने से 10 मीटर दूर फेकते हैं तो बिना किसी चीज को छुए आपके पास वापस कैसे आ सकती है तो सोचिए और दिजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है क्यूंकि गेंद को उपर की तरफ फेकेंगे जिससे वे बिना किसी चीज को छुए आपके पास वापस आ जाएगी क्या आपको इसका उत्तर पता था कमेंट में जरूर बताएं पहली नमबर 5 7 प्लस 8 बराबर 240 कैसे होगा तो लगाए दिमाग और दिजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है गलती से जी हाँ दोस्तों गलती से यदि वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए चैनल परना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए यदि आपने आमें फेस्बुक पेज और इंस्टाग्राम पर फालो नहीं किया है तो अभी फालो कीजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवेन है पहली नमबर 6 बताओ इन में से क्या सही है 9 और 5 तेरा या 9 प्लस 5 तेरा तो सोचिए और दिजिए इसका सही उत्तर आपका टाइम स्टाट होता है अब इसका राइट अंसर है कोई भी सही नहीं है जी हां दोस्तों कोई भी सही नहीं है क्यूंकि 9 प्लस 5 चौदा होता है पहली नमबर 7, 4 और चार मिला कर कब आण से अधिक बनते हैं तो लगाईए दिमाग और दिजीए इसका सहीवत तर आपका समय शरू होता है अब इसका राइट अंसर है जब 44 बनते हैं जिहां दोस्तों, 4 और 4 मिला कर जब 44 बनते हैं तब वे 8 से अधिक बनते हैं पहली नमबर 8 एक मंदिर के 9 दरवाजे एक दरवाजे में 9 पंडित एक पंडित की 9 बीवी एक बीवी की 9 बच्चे एक बच्चे के पास 9 टोकरी एक टोकरी में 9 फूल बताओ कुल कितने फूल तो लगाए दिमाग और दिजिए इसका सही उत्तर आपका टाइम शुरू होता ह अब इसका राइट अंसर है 9 फूल जी हां दोस्तों कुल 9 पहली नमबर 9 आपकी उम्र 18 साल होते ही आप क्या देने लायक हो जाते हैं तो लगाए दिमाग और दिजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका सही उत्तर है ओट जी हां दोस्तों 18 साल होते ही आप ओट देने योग्य हो जाते हैं पहली नमबर 10 बबीता देवी की 10 लड़कियां है और उन सभी लड़कियों का एक एक भाई है बबीता देवी के कुल कितने बच्चे हैं तो ये बड़ा इंट्रेस्टिंग कोस्च यदि आपको इसका उत्तर पता हो तो कमेंट में जरूर बताएं आपका टाइम स्टार्ट होता है अब इसका सही उत्तर है 11 बच्चे जी हाँ दोस्तों बबीता देवी के कुल 11 बच्चे हैं यदि वीडियो से आपको जरा भी नौलेज मिली हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए आएसे ही नौलेजेबुल वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम